रोज बनाओ देशी चाइनीज छे परपाल वे हमारा देशी चाइनीज इतना स्वादिस्त होता ना पूछिए मत हर गली नुकड स्ट्रीट्स में आपको मिलता है और हम बड़े चाओ से खाते हैं और वो ही हम घर पे करना चाहते हैं लेकिन घर पे जब करते हैं तो कई बार घरबड़ होने लगती है आज मैं बना रहा हूं शेजवान फ्राइड राइस अब सब लोग क्या कंप्लेन करते हैं शेफ हम जो राइस करते हैं वो चिपक जाता है वो सही नहीं होता है तो आप बताएं कि करना क्या होता सही तो सबसे पहले तो जो राइस करते ना चोटा दाना वाला राइस नहीं यूज कर सकते आप रेगुलर बास्मति यूज करें या सेला बास्मति करें ठीक है जी आप उसे पहले 15-20 मिनट तक भिगाएं सेला बास्मति है तो आदे घंटे के उपर तक भिगाएं फिर उसको बाले और व जिजवान फ्राइड राइस के भाने आपको राइस बॉयल करने की करेक्ट टेकनीक बताऊं कर ठीक है जी सबसे पहले मैंने यहां कड़ाई रखी है और पानी भेर सारा ले लिया है तो यहां पर हमने रेगुलर बास्मती लिया और उसे भिगो के रखा है तो 20 मिनिट तक सब्सक्राइब हो जाता है पानी में हम थोड़ा सा नमक डाल लेंगे अब जब पानी अच्छे से उबल जाए तो यह चावल जो है पानी द्रेंद करके अब ढाल लेते हैं मलका साब मिक्स कर लें और इसको पाशली ढखके पका है तो जी चावल जब भी आप उबालें यह ध्यान में रखें कि पानी बहुत जादा होना ची लगभग चार-पांच गुना पानी हो तो चावल अच्छे से खिलेंगे और बीच-बीच में थोड़ा सा चर करते रहें रिगरे स्टर ना करें दाने टूट जाएंगे अब यहां पे चावल एक बार चेक डबार लेते हैं दीया नहीं पकाने थोड़ा सा प्रेस होना चाहिए और चावल पकाने 80 % ठीक हैं कि यह बहुत जरूरी है पूरे नहीं पकाने 100 परसंट चावल एकदम सॉफ्ट नहीं पकाने थोड़े से खड़े रहे हैं यह अभी ऑल्मोस्ट रेडी हो गये हम अब छान लीजेगा थोड़ा सा खाके भी देख सकते हैं थोड़ी सी कसर बाकी हो तो चावल निकाले और छान देखें अब एक तेल ले ले इसलिए थोड़ा सा तेल लगा ले और यह जो चावल है यह इस तरह से फैला ले और इसको अच्छे से स्प्रेड़ कर लें यह वाह क्या बात अब अगर आपने इमीरेटली चावल बनाने हैं तो भी आपको थोड़ा सा रुखना पड़ेगा क्योंकि यह चावल को थोड़ा ठंडा करना होता ठीक है जी तो आप अपने घर में पंखे के नीचे यह चावल रख लें आइडिली इसे रेस्ट करने दें ताकि इसकी जो स जो तार चेना वो जो स्थिकिने से ग्रेन के उपर वो खतम हो जाए और यह तभी होगी जब आप पंखे के नीचे रखेंगे या इसे ठंडा करके फृज बैं तो ग्रें थोड़ा सा हो जागा फृज में रखेंगे तो मैं आपको क्लेरली बताओ एक बोल में जिसमें भी इसको रूम टेंपरेचर पर लाने के बाद जिस किसी बोल में भी रखेंगे उसे क्लिंग फिल्म से ढखके रखें ताकि मॉइस्चर जो है वो बराबर रहे वरना फ्रिज में जो है चावल उपर वाले जो ग्रेंज होते हैं वो एकदम ड्राय हो जाएंगे वो भी नहीं होना चाहिए तो इसे हम ऐसे रख देते हैं ताकि यह थंडे हो जाएं यह अब तरीका अगर आप अपनाएंगे फ्राइड र और तयारी करते हैं सब्सक्राइब चलिए सबसे पहले सब्सक्राइब काट लेते हैं गाजर ले लेते हैं जैसे मैंने अपने कुछ वीडियो में बताया भी कि आपको इस तरह से स्लांट रखके सब्सक्राइब पहले गाजर स्वाइस कर ले नहीं 45 डिग्री आंगल पर भूमा के इस तरह से दो भाग में ले लें एक साथ नहीं पकड़ सकते तरह से लच्छों को वापस घुमा के काट एकदम बारित इसी तरह से पत्ता गुबी को भी काट लें किस्टैम काट लें इसको फिक देना है बोभी के लच्छे काट लें फिर खुमा के इस तरह से चौक कर ले और इसी तरह से फ्रेंच बीन्स यह भी काट लें अब प्यास चौक कर लेते हैं इसी तरह से स्प्रिंग अनियन काट लेते हैं अब यह सारी चीजे मैंने नाइफ से काट के आपको दिखा दी अब एक और असान तरीका आपको बढ़ायता हूं कैसे मैनुवल चौपर से आप यूज कर सकते हैं तो सबसे पहले प्यास ले लेते हैं और प्यास को पुड़ा मोटा मोटा काट लेते इस तरह से और यह मेरा मैनुवल चौपर जो है इसमें प्यास को ढाल लेते हैं और इसको चौप कर लेते हैं कि यह लेजिए हमारा प्यास पड़ा पड़ा चौप हो गया यह भी मैं रख लेता हूं इसी तरह से इस चौपर में गाजर भी डाल सकते हैं कि इतनी सब्सक्राइब वह नहीं डाल सकते जैसे कापसिकम यह नहीं डाल सकते फ्रेंच पीन्स को मोटा मोटा काटके आप डाल सकते हैं चौप हो जाएगा गाजर डेफिनेटली क्याबिच डेफिनेटली यह यह आपके सामने करता हूं वाह क्या बात है यह लीजी एकदम बढ़िया चारेट्स चौप क्याबिच यह भी काटलेते हैं मोटा मोटा यह लीजीए तो चलिए सारी तयारी होगी अब जो इस आपको बता रही है यह जो राइस है हमने बॉयल करके फ्रिज में रखा था अब इसके दाने देखिए बिलकुल एकदम कण कण ऐसे आसानी से गिर रहा है यह देखिए यह स्टोर करना ज़रूरी है यह देखिए यह फ्रिज में रखे हुए चावल बिलकुल दाने अलग और यह हमने अभी फ्रेश बॉयल किया था अब इसको थोड़ा सा समय लगेगा इसको फ्रिज में रखेंगे तो यह दाने बिलकुल ऐसे हो जाएंगे बिलकुल और यह देखिए फ्राइड राइस की एक दम है स्पेसिफिक चीज यह यह अगर बचे बन फ्रीज बरके या हुबाल के फ्रिज में रखें तो फ्राइड राइस के दाने जो हैं चावल के दाने वह बिलकुल अलग होते तो हम बना रहे हैं शेजवान प्राइड सबसे पहले क्या करना है यह मेरी सबजियां कटी हुई है सारी चीज़ें तयार एक कड़ाई में तेल डाल लेते हैं यह लीजिए और इसी तरह से डालना आपने और तेल डालने के बाद टेमपर कर लें कड़ाई को बिल्कुल ताकिक चावल जो है वो चिपके नहीं बहुत जरूरी देखिए आपके पास अगर वॉक है तो ठीक है नहीं तो दोनों कान पकड़िये कड़ाई थे और इस तरह से घुमा लीजिए अब स्टेप आई स्टेप पहले प्यास जालेंगे एक प्यास दस सेकेंड तक स्टर प्राई उसके बाद जो कच्ची सब्जियां हाड होंगी पहले वो डालेंगे वीन्स और कैरेट्स तो टोटल दो कप सब्जियां लेनी है आपने लगभग छे कप उबले हुए चावल के लिए जो बचे हुए चावल है वो छे कप होने चा हाई फ्लेम पे स्टर प्राई करें और उसके बाद क्याबेच जालें क्याप्सिकम डालें और अब चावल डालें सब्जियों को लगभग एक मिनिट तक पकाएं उसके बाद चावल डाल दें यह देखिए यह चावल देखिए छे तब चावल आपने डालने हैं और इसके साथ चिंग सीक्रेट का एक पाकेट शेजवान प्राइड राइस मसाला आपने डालना है इसमें और बस मिक्स कर लेना है दो बड़े चमच पानी का डालने हैं वो इसलिए ताकि थोड़ा सा मॉइस्चर मिल जाए तो बड़िया देशी चाइनीज शेजवान प्राइड राइस तयार है जी इसमें नमक या कोई चीज डालने की ज़रूरत नहीं है बैई इस चिंग सीक्रेट के शेजवान प्राइड राइस मिसाने में सब कुछ होता है ताकि टेस्ट में आपको इतनी सी भी दिक्कत ना है और जब भी आप खाएं बोले भाई क्या बात है मज़ा आगे तो हम परोस लेते हैं कि प्रोड़ा स्प्रिंग ओनियन लेके गारिश कर लें क्या बात है खाना बनाना इतना असान अगर चिंग सीक्रेट के स्पाइसेज और सौसेज आपके साथ हो तो मज़ा आ जाएगा र झाला असान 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 शचीज आपके स्पाइस तो मज़ा है बात हैं कि प्रोड़ा आपके स्ट्पाइस आपके प्रोड़ा असान असान आपके साथ हो तो हम परोस नहीं दो खाहें।